अचार या चटनी खाने की थाली में खाने का स्वात दोगुना बढ़ा देते हैं आज हम बनाएंगे अमबाडी का अचार सबसे पहले कडाई में सुखी लाल मिच को भून लेंगे इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे मिठी, जीरा, धनिया भी सिख कर मिच की प्लेट में निकाल लेंगे अमबाडी की भाजी को दोगर कडाही में डाल देंगे दो चमस तेल ढाल कर इन पत्तों को घलने तक पका लेंगे हिंग ढाल कर भूनी सामगरी को पीस लेंगे भाजी को चमच से मैश कर नरम कर लेंगे, पिसे मसारे नमा फल्दी डाल कर अमबाड़ी की चटनी को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे फ्राइन पैन में तेल गरम कर लेंगे, राई, जीरा, लजुन की कलिया, करी पत्ता डाल कर, तड़के को चटनी पर डाल देंगे तो लीजे, आपकी अमबाड़ी की चटनी या अचार तयार है, इसे गरम गरम चावल पर घी डाल कर मिक्स कर खाईए ये चटनी, आपको अच्छी लगेगी, खाईए और इंजोई कीजे, बाबाई